विदेशों में गेहूँ निर्यात करने से देश में पैदा हुआ गेहूँ का संकट। जी हाँ, मध्य प्रदेश के गरीब परिवारों को मुफ्त के गेहूँ की रोटी मिलेगी, अब ये तय नहीं। ऐसा इसलिए क्योंकि मध्य प्रदेश के दो बार मांग करने के बावजूद केंद्र से अब तक गेहूँ का आवंटन नहीं किया गया है। इसकी वजह से भोपाल समेत 20 जिलों के लाखों गरीब परिवारों को मुफ्त में मिलने वाले गेहूँ का वितरण पाँच महीने से बंद है और यह गेहूँ प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत सार्वजनिक वितरण प्रणाली की उचित मूल्य राशन दुकानों से मिलता था। अभी गेहूँ की जगह पाँच किलो चावल दिया जा रहा है और इस योजना का विस्तार 31 दिसंबर तक ही है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के सभी जिलों में पूर्व से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत गरीबों को दो रुपये प्रति किलो की दर पर प्रति माह प्रति सदस्य पाँच किलो गेहूँ मिलता था, जबकि पीएमजीकेवाई के तहत प्रति माह प्रति सदस्य पाँच किलो निःशुल्क अनाज देने की व्यवस्था थी, जिसमें चार किलो गेहूँ और एक किलो चावल दिया जाता था। अब इसमें केवल चावल दे दिया जा रहा है। वितरण प्रणाली से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि केंद्र से ही आवंटन रोका गया है, जिसे शुरू कराने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अब तक आवंटन नहीं मिला है। अधिकारियों के मुताबिक जिन जिलों में गेहूँ का आवंटन रोका गया है, वहां के ज्यादातर लोग भोजन में गेहूँ की जगह चावल पसंद करते हैं। वहीं धान का उत्पादन भी इस बार बम्पर है और खरीद भी अच्छी हुई है, इसीलिए चावल की खपत बढ़ाने की मंशा की जा रही है। मध्य प्रदेश के जिन जिलों में निःशुल्क गेहूँ वितरण बंद हुआ है, उनमें भोपाल, बैतूल, छिंदवाड़ा, जबलपुर, कटनी, नर्मदापुरम, नरसिंहपुर, पन्ना, रायसेन, रीवा, सतना, सिवनी, सीधी, सिंगरौली शामिल हैं। इन जिलों में पीएमकेजेवाई के तहत गेहूँ वितरण किया जा रहा था। अब यहाँ उक्त योजना के तहत केवल चावल ही दिया जा रहा है। ऐसे में देश में गेहूँ का संकट पैदा होता दिखाई दे रहा है। Bureau report, market times TV.